क्लास सकेंड, I am your Hindi teacher, today I will teach you Hindi, strengths, open your book, बच्चो आज हम Hindi व्याकरन पढ़ेंगे बिटा, तो बिटा जैसे कि हमने आपको पहले क्या पढ़ा है था, हम आपको पढ़ा रहे थे बच्चो, पार्ट एक, वर्ड और वर्ड माला, तो पार्ट एक में जो आपका फर्स्ट चेप्ट वर्ड और वर्ड माला, तो बिटा पेच नंबर 8 निगा दिये बच्चो, पेच नंबर 8 तो पेच नंबर 8 पर आपका second question है बिटा, चित्र के नाम का पहला वर्ड लिखो, क्या है बच्चो, चित्र के नाम का पहला वर्ड लिखो, ये जो चित्र दिये हुए हैं, इनका और इस सरकल में लिखना है ठीक है इस सरकल में बच्चो हम आपको को बताते हैं । sih क्या distingu फ्य क्या है ए बच्चो अंगूर तो इस वे सरकल में आप बरली जी पहले अक्छर अंगूर्ष ऐसे ही यह है औरत तो इस सरकल में आप ओ भरेंगे क्या भरेंगे बेटा ओ यह है त्रशूल तो इस सरकल में आप त्र भर देंगे क्या भरेंगे बेटा त्र बच्चो यह क्या है छत्री है क्या है बेटा छत्री है तो आप छा भरेंगे जैसे मैंने ये भरे हुए है बेटा सरकल में आप लोग अपनी बुक में बाद लेजिए बच्चो और आपका हॉमबग बता देती हूँ मैं आपको हॉमबग में आपका थर्ड कोश्चन है दिये गए शब्दों को मंजूशा से चुनकर सही जगा पर लिखो दिये गए शब्दों को मंजूशा से चुनकर सही जगा पर लिखो तो बच्चो ये आपका जो ड़ा है न यड़ा हमें ऐसा अक्छर लिखना है जिसमें ये ड़ा आ जाए और ये आपके जो दिये हुए न अक्छर बटा इसी मैंसे लिखना है हमें तो पहाड है तो यहां से पेड़ ये पेड़ भर देंगे हम फिर ये सीड़ी तो ये आपकी सीड़ी सीड़ी भर दी पेटा हमने फिर बुडिया बच्चो बुडिया ऐसे ही जा का जहाज ये राब का जहाज ऐसे ही कागज आ गया न जा बेटा इस तरीके से तो ये कागज ऐसे ही फा तो फा का देखो इसमें कहा है फा का साफ आगे अफ़ा बेटा तो ये आप यहाँ भर देंगे अब इसमें देखो तूफान तो बच्चो तूफान ये आपका होमग है ये आपको प्रीबुक में जिस तरीके से मैंने बताया है ऐसे ही भरना है बेटा ठीक है बच्चो